अब बात करते हैं, पार्ट C की, पार्ट C में कुल मला करके 75 कोशन है, और 75 में से केवल मुझे जो करने होते हैं, वो केवल 25 करने है, 50 कोशन नहीं करने हैं मुझे, तो यहाँ एक सबसे बड़ा जो पहलू है बात का, एक तो नंबर है 100, और चोईस है बहुत बड़ी, तो सबस्कुरो कि market में चार नई movies आई हैं और तुम्हें वो movie देखनी है को इसी एक movie देखना है तुम्हें और तुम वो देखना चाते हो जो तुम अच्छी लगे तो तुम कैसे decide करते हो कि मुझे कौन से movie देखनी है कौन से नहीं देखनी पूरी पिक्चर देख करके तब डिसाइड करते हो कि यह पिक्चर मुझे देखनी है या नहीं देखनी है या फिर तुम उसका ट्रिलर देख करके डिसाइड करते हो पिक्चर तो होती है दो घंटे की ट्रिलर होता है दो मिनट का तो अब इसी parameter को इस question पर fit कर दो, c में, जो question है, उस question को पढ़ने में जहां आपको लगते 3 minute, आप उसे मातर 2 second या 3 second में उपर से निचे तक देखो, उसमें word पकड़ो, जैसे DNA, RNA, इस तरह के word पकड़ो, या ऐसे word जो तुम जानते हो, जो तुम तुम जानते हो, जो तुमार पहली choice हम बनाते हैं, वो तो इस बात की choice बनाते हैं, कि वो question हम करना चाहते भी हैं या नहीं, तो जिसे हम लोग pick करेंगे, उसे पढ़ेंगे, और पढ़के देखेंगे, कि हम उसे कर सकते हैं, या नहीं, जिसे pick किया है, उसे करना ही पढ़ेगा, ये कोई शर्त नहीं है, बट आप कभी भी 75 questions पूरे नहीं पढ़ते हैं, एक्जाम में, टाइम ही कितना है यार, हमारी spirit इतने यादा थोड़ी है कि हम इतना तेज पढ़ जगे हैं, और मत बूलो, सबी जगे negative marking भी है, section A, B, C, तीनों जगे, तो आप वो question करना चाहते हो, जब choice यतनी यादा अच् हैं, जिसमें एक भी question गलत ना हो, तो choice बहुत समझदारी से बनाओ, डर करके नहीं, डर होगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, बहाद रुके करो, question छोटे पकड़ो, question ऐसे पकड़ो जिसमें calculations ना हो, question ऐसे पकड़ो जिसमें graphs हो या plus minus वाली कहानी हो, तब आप समझपाओगे कि मज़ा क्या है, अब जैसे ये question है, काफी बड़ा question है, बट फिर भी question पिक कर सकते हैं, क्यूंकि पहली बात question के अंदर जो पूरी information दे रखी है, अगर आप देखो, तो इस paragraph में मुझे कहीं कोई numbers दिखाई नहीं दे रहे, इसका मतलब इस question के अंदर कहीं कोई calculation नहीं है, motive words है, somatic cell hybridization, मतलब hydration की story है, कुछ नहीं कुछ, निचे दे रखा है, उन्होंने chromosomes, enzyme दे रखी है, cell line दे रखी है, तो शायद ये किस cell के अंदर कौन सा enzyme प्रेजेंट है, और वो enzyme किस chromosome की वज़े से वो ये बात कर रखी है, और फिर आगए हम option में, option में उन्होंने chromosome दे रखे हैं, तो इतना देखके मैं मालूम पढ़ गया, कि इस question में, probably chromosome को enzyme के साथ link करना चाहते हैं, कि कौन से chromosome पर कौन सा enzyme है, पढ़ भी लेते हैं, Somatic cell hybridization is used to assign a gene to a particular chromosome, पहले लाएं में लिखावा है कि हम लोग gene को assign करना चाहते हैं, क्रमोजोम के साथ, कि ये gene किस chromosome पर है, जब इन्होंने दो cell line ली, दो different species को fuse किया गया, तो उससे एक heterokaryon बना, heterokaryon हम लोग हमेशा उन cells के fusions को बोलता है, जिसमाद दो अलग-लग species के nucleus हो which tend to lose chromosomes as they divide, ये cells जब भी अब की divide करना शुरू करेंगे तो एक special chromosome gap होते आते हैं, अब पैनल of cells was created from mouse-monkey somatic cell fusion, एक उन्होंने इस तरह की multiple cells त्यार कर ली, mouse और monkey की fuse करा करके, और हर line को examine किया गया monkey chromosomes के लिए, अब इसमें क्या है, कि monkey chromosome दे रखे हैं, एक से लेके 10 तक, और जो रखे हैं, enzyme के लिए cells, cell lines, जो cell line number A है, उसमें chromosome number 1, 2, 3, 4, 5 है, 7 है, 9 है, 10 है, लेकिन 608 chromosome उसके अंदर नहीं है, वो गया हो गया, enzyme है, अब यह सोच के देखो, सपोज तुमारे कमरे में, तुमारे मेच के उपर 100 रुपर रखे हुए गया, तुम नहाने के लिए गये, बाह कमरे में कोई आया नहीं, कोई गया नहीं, हाँ, तुमारा roommate तुमारे साथ है, जो तुम अपने आप एक theory करना शुरू कर देते हो, क्योंकि इस कमरे में वो note और तुमारा दोस्त केवल वो थे, तुमारे तुमारे दोस्त ने वो soka note लिया होगा, ठीक है, अब तुम एक theory confirm क जाना, routine life में हो सकता है, वो soka note लेने के बाद में उसका मनना करे एकला soka note लेने का, बर assume कर लो कि वो soka note उठाने के लिए बना हुआ बंदा, तो अगर वाके में तुमारा दोस्त जिम में दार था, वो soka note को उठाने के लिए, और दुबारा तुम आपने दोस्त को बहार इक अंदर नहीं था, और फिर भी soka note गाया वाद, तो इसका मतलब क्या वा, तुमारा दोस्त is not responsible for the loss of your money, यह simple सा लोजिक है, अगर कहीं पर किनी cells में ऐसा जिन में enzyme बन रहा है और उन में कोई ऐसा chromosome है, जो उन cells में नहीं है, जिन cell में enzyme नहीं बनता, तो आप कह सकते हैं कि बही वो एंजाइम राने वाले जीन उस क्रमोजाइम पर है मतलब जब जब वो क्रमोजाइम हो एंजाइम बनना चाहिए और जब जब वो क्रमोजाइम ना हो एंजाइम नहीं बनना चाहिए या दूसरे तरीके से बोलू ये वो cells हैं जनमें enzyme बनता है तब इनमें chromosome ऐसा चेक करो जो केवल इन A, B, D और F में तो हो C और E में आओ तो chromosome number 1 को देखो तो ये A में है, B में नहीं है, भूल जाओ chromosome number 2 A में है, B में है, लेकिन C में भी है C में enzyme नहीं बनता है, भूल जाओ chromosome number 3 ये A में है, B में है, C में नहीं है वहाँ enzyme भी नहीं है D में है, enzyme है, D में E में नहीं है, enzyme नहीं है और F में भी नहीं है तो भूल जाओ इसे भी फिर यहां होना चाहता उसको chromosome number 4 B में नहीं है, नहीं discuss करेंगे मिसे 5, chromosome number 5 A में है B में है एंजाइम भी बनता है C में नहीं है और C में एंजाइम भी नहीं बनता D में नहीं है लेकिन एंजाइम बनता है तो फिर क्रमोजम नुबर 5 भी वो नहीं है क्रमोजम नुबर 6 A में एंजाइम है बर वो नहीं है क्रमोजम नमबर साथ साथ जो है मेरा A में है B में है C में नहीं है और Enzyme भी नहीं है D में है Enzyme है E वाली सेल्स के अंदर मेरा क्रमोजम गायब है और Enzyme भी गायब है और लास्ट में मेरे पास क्रमोजम है और Enzyme भी है तो जब जब यह chromosome में तब तब मुझे enzyme मिल रहा तो बहुत सिधी बात है, chromosome number 7 तो हो गया हमारा fit chromosome number 8, enzyme था लेकिन नहीं था A में chromosome number 9, C में enzyme नहीं है लेकिन यह वहाँ है chromosome number 10, ऐसी story के साथ भी है तो इस तरीके से इस question को solve करके, अगर हम मतलब इतने अराम सा हम solve करेंगे इसा तो बहुत accurately इसका answer निकाल लेंगे answer करते विए कभी अपने दिमाग का ज़्यादे इस्तेमाल मत करो, हाथ का इस्तेमाल ज़्यादे करो हाथ से लिखो, हाथ से चीज़ों को solve out करने कोईश करो, और उसके साथ सा दिमाग चलाओ, दिमाग में data को रखो मत, जो भी दिमाग में data है, data को कागश पोतार लाओ, तो accurate answer होने के chances बढ़ जाते हैं तो जो में, जो इस सारी कहानी की जो summary है, वो यह है कि अगर आपको net को exam को qualify करना है, तो qualify करने के लिए, एक तो मैं यह बलूँगा कि farm बढ़ते वे English plus Hindi भरो, या sorry, वो जो Hindi वाल आता है, वो भरो, क्योंकि Hindi वाले में जो booklet आती है, वो Hindi और English दोनों में आती है, कभी-कभी वो help में जाता है, English में अगर मुझे कुछ लाइन समझ में नहीं आए, तो मैं हिंदी वाले कोशन को पढ़ लूँगा, अगर मैंने केवाल English opt किया है, तो केवाल English का ही paper आता है, दूसरी बात है कि मुझे तेरे यूनिट पूरी नहीं पढ़ने चाहें, complete, knowledge आप अपनी MSC म बात बढ़ा लो, लेकिन फिलहाल exam qualify कर लो पहले, पहले काम है exam qualify करना, तो उसके लिए selective study करो, कभी भी 145 questions के लिए तियारी मत करो, questions आप पच्छतर करना चाहते हो, तो आप 80 के लिए तियारी कर लो, या 90 के लिए तियारी कर लो, बट 145 मतला पूरा सली बस पढ़ने चेक क पढ़ने मत पढ़ो, केवल उन topics को पढ़ो, जो exam के लिए सबसे प्रूबल है, और उन topics में उतना पढ़ो जो exam में पूछा जाता है, exam के time पर अपनी choice को smart बनाओ, question को जल्दी से pick करना सीखो, तीन घंटे के exam में शिरुआत के 15 मिनट के अंदर आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से 100 question आप पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि 100 question इसलिए बूल रहा हूं था कि आप जो choices में ना कर पाओ कुछ है तो आप अपना काम कर सको, किसी question पे लंबी दिर तक मदट को, और किसी question के साथ अपनी ego मत लड़ाओ, यह मसुचों कि यार यह हम करके आएं और यह question तो करके रहेंगे, for example हो सकता है कभी आपने pedigree पढ़ाओ आपने, दस दिन लगाता है, और आपको लगता है कि बस pedigree तो आप कर ही लोगे, और फिर exam में कुछ ऐसा question आया कि आप नहीं कर पा रहे चोटे question, come calculations या बिना calculations और fast, I hope अगर आप इन चीज़ों को follow करोगे तो आप भी मेरी तरह multiple time net exam qualify कर सकते हो, मैं इन exams को काफी बार qualify कर चुका हूँ, तो मैं मुझे लगता है कि मैं अच्छी तरह से समझा सकता हूँ तो मैं कि इस exam को qualify करने के लिए क्या guidance ही है, indeed इस तरह के और वीडियो मैं post करूँगा, जिसमें मैं कुछ question को करके solve कैसे करते हैं, वो भी दिखाऊँगा, tricks को check, इस लिए इस channel को आप subscribe कीजिए, प्लस इन वीडियो को साथ मैं share कीजिए अपने facebook, whatsapp group के उपर, और कोई suggestions हों तो मुझे mail पर लिख सकते हैं, sapling agutech at the rate gmail.com, या फिर इस वीडियो के comment में आप अपनी, जो भी आपके suggestions हों डाल सकते हैं, thank you